हादर दोस्तों जी आईसी एक्जाम में केमिस्ट्री सब्जेक्ट में जो गुआ है उसके आंसर की जो एनलाइज की गई है किस का किस ऑप्शन का कौन सब्गल्प सही है तो स्टार्टिंग से देखेंगे 41 का जो आंसर है वो आपका सेकंड वाला एकदम सही है इसके बाद 42 का जो आंसर सही है उसका है सी ऑप्शन राइट अंसर है इसके बाद 43 में आते हैं 43 का एक ऑप्शन एकदम राइट है 43 के बाद जो 44 का ऑप्शन है इसका ऑप्शन सही है कुछ लोग यह भी कह रहे हैं बड़ यह उप्शन ज्यादा बैटर है 45 का जो आप्शन है इसका बी ऑप्शन सी ऑप्शन सही आएगा नेक्स्ट में इसका स्वाल जाने कुछ लोगों के कहना है इन दो में डाउट है इन दो पे ही आञे सही होगा उपर वादा नहीं होगा और लास्ट बारा होगा इसके बार आते हैं नेक्स्ट बारा नेक्स वाले का 47 का एक उप्षन इंकम राइट है इसका एक चौथा होगा और बी का जो होगा वह तीसरा होगा और जो सी का होगा वह पहला है और इसका दूसरा नेक्स कोशन है 48 का 48 का ऑप्षन बी सही होगा कई लोग डाउट में आ गए इसलिए यहां पर जिजुनेंस यहां माइगेट करें इसलिए यहां पर लेप्टोफिलिक एडिशन रेक्षन सबस्याद होगी 49 का ऑप्षन एक इंदम राइट अंसर इसके बार नेक्स में चलते है 50 50 कोशन का जो अप्षन है उसमें देखो 32 एवं इजी स्टर समानूज जाके होते हैं यह एकदम ऑप्षन उसमें सुमेलित नहीं है तो इसका पहला ही ऑप्षन सही हो जाएगा सुमेलित नहीं है नहीं पूछा है इसलिए यह ऑप्षन राइट होगा है यह तोड़ा सा साइटलाइजीशन होगा वह यह लेविंग गुरूप बाहर हो जाएगा इसलिए इसका सी ऑप्षन एकदम राइट अंसर है इसके बाद 52 52 का यह ऑप्षन सही होगा एक का सब लोग जानते हैं फिटर क्राप्ट जोगी उसका होगा तीसरा इससे यह अंसर लग जाता डिका इसके बाद 54 54 का जो आपका देखो डी ब्रॉग लेक्यूशन जो है और इसका है जनवर बीका आपका पहला था तो बीका पहला इसमें ठीकिटी ऑप्षन इसका राइट अंसर होगा इसके बाद आते हैं 55 में 55 में उसने पूछा था डाइनो फाइल डाइनो फाइल का जो है बिड्रॉइंग ग्रॉप पर टेपेंड करता है इसलिए इसका सी और्फन इंदम राइट अंसर होगा इसके बाद पूछा है इसने इसमें पर बिचार कीजिए तो बिचार करने पर इसके बाद फाड़ियों के इसाथ होगी का अपका जो होता है अन्सेदिया वड़ियों पर उसकी इसमें पर इलेक्रॉट्वशन के साथ होगी इसका फिप्टिएट का जो और वो दी ऑप्शन एकदम राइट होगा क्यों कि वालियूम बढ़ने पर उसकी रेडियस उसकी अपने आप ही बढ़ जाती है 59 का जो राइट रांसर होगा वो डी होगा क्योंकि यह मैटल लिगेंड लिगेंड मैटल को टांस्पर करें यह तो आप्शन एकदम गलत होगा साथ में जो ऑप्सान है उसमें पूछे हैं ऑप्टिकल गव्याज में कौन दर्साहता दोकु पहला वाल ऑप्शन तो इकदम गलत होगा कि उसने का अधिक कार्यल्स में ऑप्रीगल हो जाता है अगर उसमें सेमिक्रिकल सेंट्र आप सेमिक्रिक होगी तो वह वैसी भी यह एकदम राइट है इसका 61 का सबको पता है उसके को लाइड। सौर्ट संख्या इसकी सबसे कम है सौर्ट संख्या इसके रक्षण को लाइडिस सबसे ज़्याद होगा इसलिए इसको ऑप्षन डी सही होगा इसके बाद 62 का जो असर इसका 63 का डी सबसें इसके बाद 64 का सी ऑप्षन इसका जो ऑप्षन है तो इसका जो ओप्षन है वो डाउट फोन है इसमें यह ऑप्षन एकदम गलत होगा कि यह ज़नी बनाएगा थड्वा ना तो नहीं इसका सही प्षण होगा है। इसका राइट होगा। इसके पंगा। 66 का सिक्ष्ट पीक सब्लोग जानते हैं जिंप अमलगम मैटल अगा है और एस प्राइफ है तो आपकी क्लेमेंशन तेेक्शन अभी के दर्शात है। यह बहुत सिंपल कोश्च नदा हुप पीश्रीज नना थो इसका यह ओपन थी ऐस नहीं होगा बस इसमें एक चीद धियान देनी से इसे में की जगा और होना चाहिए था बट इसको अप्सिक्ष नहीं किया आपन होगा भी कि किसका सही आप संब को पुचा गिया है बागी 71 का सही option लगेगा B कई लोगों ने इसमें D लगाया है लेकिन इसका प्राइट है 72 का सही option है D होगा इसका सही option क्योंकि square planar structure है इसलिए इसमें कई लोगों ने लगाया है C और B इसमें doubt है लेकिन आप लोग B या C में इसे option ही सही मानी है आयोग की answer की आने कवाद confirm ओर होगा है इसमें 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 स्टेट बनती है इसलिए इसका थार्ड वाला option नहीं होगा इसलिए इसका सही answer होगा D यह बहुत सिंपल था बूना एस स्टाइड इन यहीं से पलता चल जा रहा था स्टाइड इसका सी option सही होगा 75 का यह भी वह आपका सबसे जाला निप्वेड है लास्ट वाले में इसलिए इसका यह option राइट होगा इसके बाद यह कहीं स्ट्वेड नहीं बनाएं लिग बाट इसका सही option आएगा D इसमें आपको यह फार्गोन लगाना था पाई बराबर I C R T तो इस वाले के लिए आई का मान जो से इसको ब्रेक करेंगे तो जैसे इसका इसका एक एक जामल समझा दे रहें टू एफी प्लस थ्री प्लस और थ्री एस्टो फोर माइनस टू तो यह दो आए ने यह तीन आए हैं टोटल कितना हो यह फाई इस तरीके से निकालना करें इसका इसका जो सही option होगा कई लोग कह कम रहें तर रहें शर्पर इसका स्टेंस्टंस सर्पेस टेंसन पर डिपेंड्न नहीं करता है कि इसमें इसमें आप्सन इसका अब यह कई लोगों का option कि खोड़ लोगों कहना है कि टी अप्स्डियू बिया का रहा है कुछ बच्चे बट इसका भी ज्याला चांश है बट कुछ लोगों कहना है कि यहां इसके लिए भी मान सही निकल ले इसलिए इसका डी उपस्ट ज्याला चांश आने का इसके बाद इसका बी उपस्ट होगा 86 का अभी तो ए मान की चलिए बट यह डाउट फुल कोशन है तो अभी छोड़ के चलिए इसको आयों की आंसर की पर बाट ही डिपेंड करेंगे 87 का ए उप्शन इंदम राइट है 88 का सी उप्शन इंदम राइट है इसके बाद 89 का डी उप्शन एकदम राइट एंसर हे इसका फरब्वट इन्स का यह जो कउशन है इसका जहां तक डी लगे गहां भी इसको आयूंका से ही मिलाना पड़े गा का ही लोग लग लग तरक देंगे इसक बिए ओप्शन एकदम राइट है और इसका डी ओपशन एकदम राइट एंसर है इसको भी आप लोग अभी कन्फूजन में तो इसको भी रोक के चलेंगे लोग इसके बाद 94 का जो आप्शन है 94 का भी आप्शन एक दम राइड है क्यों यह बहुत सिंबल कोश्च नहां आर रेनियस एक्वेशन एसे मैच कर दिया था इसके बाद 95 का जो कोशन पूचा गया नियुक्त कर दोनों परियान करेंगे बी इसके बाद 95 का आईनों की संगया पूचिँ इसका स्की आप्शन एक्दम राइट होगा इसके बाद 97 का जो आई पीशी ता यह बहुत सिंबल कोश्च नहीं दी होगा बट 50 नल जो आप्शन इससे क्लिए हो रहा है इसके बाद 98 का यह उप्षन एक्दम राइट होगा 99 का यह जो एजूली है यह गलत है यह अरमेटिक नहीं सो करेगा इसलिए चौथा को छोड़ दें तो यह इसका सी ऑप्षन सही हो जाएगा इसके बाद जस्के इनवर्स होता है जितने इसकी वैल्यू जतनी जाद होगी पी एच उतना ही कम होगा तो सबसे सबसे कम पी के वैल्यू एक ही है इसलिए इसका दी ऑप्षन एकदम राइट लगेगा आइक सो एक का ये आउप्षन एकदम वाइट की लिए लगे इसकी कारगो एनैन की स्ट्टी सबसे ज़्यादा हो जाएगी ही है कि इसलिए आपका 151 जब्ला का एक अप्षन सभी लगे गया next में आजाते हैं next में दिए मिलान करना तर इसमें a option एम राइट होगा यह सबकर simple question है इसका c option इदम राइट होगा इसके बाद इसमें कई लोग कह रहे हैं कि यह चारों होगा बड़ यह चारों नहीं होगा इसका c option के ज़्रद हब से इसलिए आप c come on चलिए भी बट आयो कि आने के बार कंफर्म हो ही आएगा इसके बाद निम लिक्वित में से कौम किसमें D लेक्ट्रोन नहीं है तो D लेक्ट्रोन आपका यह इसका एंसर कंफर्म सही है इसके बाद कौन प्रामिटल सर्द्स अचाहिए कि इसके दी आप्षन एकदम राइट है इसमें linkage isomerage होगी कि क्योंकि NO2 जो गुरूप होता है अगर ओ अनो गुरूप में आता है तो समझ लेना यह कौन सा isomerage हो करेगा linkage isomerage हो करेगा इसके बाद यह जो reaction थी यह benzyne reaction थी यह दोन रियक्शन करके यह benzyne बनाएंगे यह benzyne यह benzyne बनता यह और एक benzyne और बनता इस तरीके से यह यह फिर जो रगाते है तो इसका डियूप्शन एक्दम राइट हो जाएगा इसके बाद एक सुनोग कोछ लोगों कहना है कि जोटर आइन होगा कुछ लोगा आई सेजक्टन तो इसके इन दो में ऑप्शन में आयवक के लिए कर लेती हैं कौन सांसर सही लगेगा एक सुदस का डियूप्शन एकदम राइट है इसका भी एकदम राइट है इसके डाइपोल जीर होगा इसमें यह जो है वो बेंजल एट में ऑक्सिकर्ट कर देगा यह नहीं कर पाएगा तो इसलिए इसका अभी रहने देयते हैं आयो के लिए वेट कर लेते हैं सेक्शन के लिए और दाइपूल का इसका होगा कि यह बांड तोठेगा यहाँ प्रस आएगा यहाँ अधर थाइगा यहाँ माईनिस आए मे धोस के कि इसके बाद नेच्स्त आएks इसका इसके एक यूदान पीडि़के प्से तुकम मेलान करना तो कौन सा गलत है आप कई लोग किरें एबनॉर्मल कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी नहीं होती है वांट हब में तो यह डाउट है बट इसका यह उप्सन ज्यादा चांस है लगने के कुछ लोग कहना है कि भी उप्सन होगा तो इसको लिए वेट कर लो तीन कोशन होगा है जो वेट करना है इसका यह उप्सन जहां तक सही लगेगा और इसका लगेगा लास्ट डी उप्सन तो आप लोग मिला लिए गांसर की जिसके जौन से कोशन सही हो उससे आप से next मैंस की तैयारी के लिए 70Plus को अंसर सही है 70 के ऐसपार चेनल अगर 70 सही है उसके तो मैंस की तरफ करते क्य성ि 70 ज्यादा कट अअग् долго जैने वाली हैं तो सब 20 अगर जिनका सेवेंटी के असपार सही कोशन जा तोटल मलाके तो वो लोग मैंस की तजियरी स्टार्ट करतें और 70 से 75 की बीच में ही कट अफ रहने वाली है कई लोगों को कहना है कि 100 सही है 105 सही है वो सब कुछ नहीं होगा लास्ट में रिजल्ट जो आएगा और 70, 71, 72 इसी के आसपास ही कट अफ में फस जाएंगे तो बिलते हैं, डेक्स में लिखते हैं, अब अब जाएगा लगाँ से लिखते हैं